Hello friends, welcome to the third lecture of electrostatics. और इस वीडियो में हम बात करेंगे Coulomb's Force के बारे में। So without any further delay let's start this video. तो एक ऐसी फोर्स जो दो चार्जेस के बीच में लगती है, ऐसी फोर्स को मैं Coulomb's Force या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बोलता हूँ। देखो भाई, डेफिनेशन लिखी है मैंने यहाँ पर, it is a force between two charges. ठीक है, अब ऐसे समझ में नहीं आया तो एक एग्जांपल ले लेते हैं। देखो, मैंने ना दो पॉजिटिव चार्ज लिए, ठीक है, और उनको ना पास में लेके आया। जब मैं उनको पास में लेके आया ना, तो वो दोनों आपस में क्या करने लगे, रिपेल करने लगे। अच्छा, जब मैं दो नेगेटिव चार्ज लेकर आया तो भाई वो एक दूसरे को क्या करने लगे, वो भी एक दूसरे को रिपेल करने लगे। जब मैं एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव चार्ज लेकर आया तो भाई वो एक दूसरे को ना अट्रैक्ट करने लगे। ठीक है, तो इन तीनों चीज़ों में ना एक चीज़ सिमिलर थी। ठीक है, क्या सिमिलर थी भाई, इन तीनों में ही ना फोर्स लग रही थी। वो बात अलग है कि सेम चार्जेस वाले में रिपल्सिव फोर्स थी और अपोजिट चार्ज वाले में अट्रैक्टिव फोर्स थी। ठीक है, वो बात अलग है, पर इन तीनों में क्या लग रही थी, फोर्स लग रही थी। ऐसी फोर्स को ही हम क्या बोलते हैं, Coulomb's Force या फिर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, जो दो चार्जेस के बीच में लगती है। ठीक है, तो इसका एक फॉर्मूला भी है, F is equals to K Q one Q two by R square. ठीक है, यहाँ पर क्यू वन और क्यू टू तो भाई दो चार्जेस हैं, क्योंकि फोर्स हमेशा दो चार्जेस के बीच में ही लगेगी। और आर स्क्वायर क्या है, आर स्क्वायर ना इन दोनों चार्जेस के बीच का क्या है, डिस्टेंस है। ठीक है, यहाँ पर के क्या है भाई, के ना एक कांस्टेंट है, एक के कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू है one upon four pi epsilon naught. ठीक है, ये एप्सिलॉन not क्या है, ये एप्सिलॉन not को ना परमिटिविटी बोलते हैं। ठीक है, अभी आगे पढ़ेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, अभी आगे पढ़ेंगे बिल्कुल। ठीक है, और इस के की वैल्यू क्या होती है, इस के की वैल्यू होती है नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर। ठीक है, अब भाई इस के की जगह पर मैं ये वाली वैल्यू तो लिख ही सकता हूँ ना, कोई दिक्कत नहीं है, one upon four pi epsilon naught. ठीक है, बस इस के की जगह पर मैंने क्या लिख दिया, one upon four pi epsilon naught. बाकी सब तो सेम ही, क्योंकि मैंने बता दिया ना के की वैल्यू क्या होती है, यही होती है one upon four pi epsilon naught. और इस पूरे की वैल्यू, ठीक है, इस पूरे की या फिर इस के की वैल्यू क्या होती है, नाइन इंटू टेन की power nine newton metre square coulomb square. ठीक है, याद रखना ये मैं एप्सिलॉन not की वैल्यू नहीं बोल रहा, ये मैं पूरे के की वैल्यू बोल रहा हूँ। ठीक है, पूरे के की और पूरे one upon four pi epsilon naught की वैल्यू है ये। ठीक है, क्योंकि अभी कंफ्यूजन होगी आगे देखना। चलो यार एक चीज़ से और समझते हैं इस चीज़ को। ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ये क्या चीज़ आई है, नहीं। ठीक है, मुझे एक बात बताओ, क्या सबने इलेवेंथ में ये चीज़ पढ़ी है, ग्रेविटेशनल फोर्स? ठीक है, ये रही भाई, F is equals to G M one M two upon R square, ठीक है, ये न्यूटन ने दी थी। अच्छा, अब हम पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के Q one Q two by R square, ठीक है, ये कूलम्स ने दी थी, ये कूलम्स ने दी थी। तो रियलिटी में पता है क्या था, न्यूटन और कूलम्स ना एक दूसरे को जानते थे, ठीक है, और जो कूलम्स था भाई वो ना चोर था एक नंबर का। क्या था वो? चोर था, क्योंकि न्यूटन ने जब ग्रेविटेशनल दिया था, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दिया था, यानी कि ये वाली फोर्स का एक्सप्रेशन दिया था, तब ना कूलम्स ने ना उस चीज़ को चुरा लिया था। उसको चुरा के ना उसने चार्ज के ऊपर फॉर्मूला बता दिया था ये वाला, ठीक है, क्योंकि न्यूटन ने किसके बारे में बताया था, न्यूटन ने बोला था कि भाई दो मासिस के बीच में, कोई भी यूनिवर्स में जो दो मासिस होते हैं उनके बीच में क्या लगती है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगती है हमेशा, ठीक है, इसी को हम क्या बोलते थे, ग्रेविटेशनल फोर्स बोलते थे, ठीक है। तो कूलम्स ने क्या करा, कूलम्स ने यही बात किस पे अप्लाई कर दी, कूलम्स ने यही बात चार्ज पे अप्लाई कर दी, ठीक है। देखो फॉर्मूला भी बिल्कुल सेम है, कोई फर्क नहीं है, बस इस कांस्टेंट की जगह पर क्या आ गया, के आ गया, ठीक है, एम वन एम टू की जगह पर क्या आ गया, चार्ज आ गया, क्योंकि भाई ये जो ये जो फोर्स है ये दो चार्जेस के बीच में लगती है, ठीक है, तो ये एक नंबर का चोर था। अच्छा, इन दोनों में कुछ सिमिलैरिटीज भी हैं, इन दोनों फोर्सेज में बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटीज भी हैं और बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी है। कैसे सिमिलैरिटीज तो भाई मैंने बता दी, ये देखो फॉर्मेट बिल्कुल सेम है इनका, ठीक है, ये दो मासेस के बीच में लगती है, ये दो चार्जेस के बीच में लगती है, देखो लिखने का फॉर्मेट भी सेम है बिल्कुल, ठीक है। और क्या क्या सिमिलैरिटीज है, एक सिमिलैरिटीज है कि ना ये दोनों इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करती हैं, कि ये वन अपॉन आर स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ना, इसी को क्या बोलते हैं, इसका इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं, ठीक है। और क्या सिमिलैरिटीज है, एक सिमिलैरिटीज ये है कि भाई ये ना दोनों कंजर्वेटिव फोर्स होती है। कौन सी फोर्स होती है, कंजर्वेटिव फोर्स होती है, ठीक है। अब इनमें डिफरेंस क्या है, इनमें डिफरेंस ये है कि जो फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन होती है ना, ये हमेशा अट्रैक्टिव होती है नेचर में, ठीक है, ये कभी भी रिपल्सिव नहीं होगी, ये हमेशा अट्रैक्टिव होगी। पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ना दोनों हो सकती है, ये अट्रैक्टिव भी हो सकती है, ये रिपल्सिव भी हो सकती है। ये हमने देख लिया अभी। सेम चार्जेस के केस में क्या होता है, ये रिपल्सिव होती है, और अपोजिट चार्जेस के केस में क्या होता है, ये अट्रैक्टिव होती है। और क्या क्या सिमिलैरिटीज हैं और क्या क्या डिफरेंस है, तो भाई एक और डिफरेंस होता है, क्या होता है भाई, जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ना, ये ना मैक्रोस्कोपिक लेवल पर लगती है, मतलब ये बहुत बड़े लेवल पर लगती है, ठीक है। जो ग्रेविटेशनल फोर्स है ये बहुत बड़े लेवल पर लगती है, जहाँ पर जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो ना बहुत छोटे चार्जेस के लिए एप्लीकेबल है, ठीक है, पॉइंट चार्जेस के लिए एप्लीकेबल है ये चीज़। यानी कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो मैक्रोस्कोपिक लेवल पर काम करती है और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो माइक्रोस्कोपिक लेवल पर काम करती है। याद रखनी है ये बात, ठीक है। और कुछ ज़्यादा खास नहीं है इन दोनों में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं।
ये बात तो मैंने अभी बता दी बिल्कुल, ठीक है, कि जो Coulomb's Force है वो क्या है, पॉइंट चार्जेस के लिए एप्लीकेबल है, अभी बताया ना ये, क्योंकि ये माइक्रोस्कोपिक लेवल पर काम करती है, ठीक है। यही एक यूनिवर्सल फोर्स है भाई, जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स यूनिवर्सल थी वैसे ये भी क्या है, यूनिवर्सल है। ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को ओबे करती है, अभी बताया बिल्कुल। ये कंजर्वेटिव नेचर की होती है, अभी बताया बिल्कुल, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो अब समझते हैं परमिटिविटी को, ठीक है। ये परमिटिविटी क्या होती है, ये एप्सिलॉन not क्या होता है, रिलेटिव परमिटिविटी क्या होती है, इन सब चीज़ों को समझते हैं, ठीक है। और ये भी समझेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में ये एप्सिलॉन not क्यों आया था, ठीक है, इसका रीज़न क्या है आने का, ठीक है। तो देखो भाई, एक ना कांस्टेंट होता है एप्सिलॉन, ठीक है, इसको बोलते हैं परमिटिविटी। ये तो होती है परमिटिविटी, जब मैं इसके आगे नॉट लगा देता हूँ तो ये बन जाती है परमिटिविटी इन वैक्यूम, ठीक है। और इसकी कुछ वैल्यू भी होती है, हाँ देखो भाई इसकी वैल्यू भी लिखी हुई है मैंने, ये ना एप्सिलॉन not की वैल्यू है, ये के की वैल्यू नहीं है, एप्सिलॉन not की वैल्यू है सिर्फ। क्या है, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, ठीक है। याद रखना, इसकी यूनिट भी निकाल दोगे भाई, जो के की यूनिट थी एप्सिलॉन not की क्या होगी, उसकी उल्टी हो जाएगी यूनिट, है ना, तो इसकी यूनिट निकालना भी आसान है। अच्छा, अब ये परमिटिविटी होती क्या है, यही तो नहीं पता, सिर्फ सिंबल बता दिया इसका, इसकी वैल्यू बता दी, पर ये होती क्या है ये नहीं पता हमें। तो ना ये ना मीडियम को शो करती है, ठीक है, किसको शो करती है, ये ना मीडियम के चेंज को शो करती है। कैसे, ठीक है, एक एग्जांपल लो छोटा सा, बता रहा हूँ, इमेजिन करना, ठीक है। मैंने ना दो चार्जेस लिए, ठीक है, मैंने दो चार्जेस लिए, वो दोनों चार्जेस अपोजिट साइन के थे, ठीक है, एक पॉजिटिव लिया और एक नेगेटिव लिया। अब ना मैंने उनको एयर में रखा, ठीक है, एयर में रखा, तब ना मैंने फोर्स कैलकुलेट करी, उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रही होगी, मैंने कैलकुलेट कर ली, ठीक है, मान लो कुछ आई, ठीक है, कुछ आई। अब ना मैं उन्हीं दो चार्जेस को लेकर गया पानी में, डिस्टेंस सेम है दोनों का, ठीक है, डिस्टेंस सेम है, अभी चार्जेस भी वही है, बस ना मीडियम बदल दिया मैंने। अब ना उनको पानी के अंदर लेकर गया, तो देखना जब आप फोर्स मेजर करोगे ना तो ना पहले से क्या आएगी, डिफरेंस आएगा दोनों में, ठीक है, कम आएगी फोर्स, ठीक है। अब मैं उन्हीं दोनों चार्जेस को किसमें लेकर गया, तेल में लेकर गया, ठीक है। अब मैंने तेल में रख दिया, डिस्टेंस वही है, चार्जेस भी वही है, अब फोर्स और ज़्यादा लगाएगी। तो इससे एक चीज़ क्लियर होती है कि भैया जो फोर्स है ना वो मीडियम पर भी डिपेंड करती है, ठीक है, कि आप मीडियम चेंज करते हो तो फोर्स पर भी चेंज आता है, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए क्या आता है, इसीलिए एप्सिलॉन not आता है, एप्सिलॉन not उसी मीडियम को शो करता है, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, परमिटिविटी बोलते हैं, ठीक है। तो वैक्यूम में कितनी होती है परमिटिविटी, लिखी हुई है, ठीक है। अब एक चीज़ और आती है जिसको बोलते हैं हम रिलेटिव परमिटिविटी, ये क्या होती है भाई? हम ना हर चीज़ को ना वैक्यूम से कंपेयर करते हैं, ठीक है। हर मीडियम को ना हम वैक्यूम से कंपेयर करेंगे, ठीक है, और जो हमें रिजल्ट मिलेगा उसी को हम क्या बोलते हैं, रिलेटिव परमिटिविटी बोलते हैं, ठीक है। रिलेटिव परमिटिविटी को कैसे दिखाते हैं, ई के आगे ना छोटा सा आर बना देते हैं, ठीक है, ई के आगे छोटा सा आर बना देते हैं। अच्छा, इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है मीडियम, मतलब जिस मीडियम की आपको निकालनी है, ठीक है, डिवाइड कर दो उसे वैक्यूम से। तो भाई कंपेयर कर रहे हैं ना, कंपेयर कर रहे हैं। अच्छा, अब एक चीज़ जिसने मेरी सेकंड वाला लेक्चर देखा होगा उसे पता होगा कि जो के था, ठीक है, जो के था वो डाइइलेक्ट्रिक को शो करता है, यानी कि सेमीकंडक्टर को शो करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ई आर होता है, यानी कि यहाँ पर जो रिलेटिव परमिटिविटी है उसका सिंबल के भी होता है, ठीक है। इसको मैं के के इक्वल भी लिख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और के क्या था, के था डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, जिसको मैं सेमीकंडक्टर भी बोलता हूँ, याद है ना। सेकंड लेक्चर जिसने नहीं देखा है मेरा वो जाके देख लेना, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छा लेक्चर था वो भी। अच्छा, रिलेटिव परमिटिविटी आ गई, किसी भी चीज़ की निकाल लोगे अब रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है। अब मैंने ना एक टेबल बनाया हुआ है, ठीक है, उसको देख लेना। भाई हर मीडियम को क्या करते हैं यार, हर मीडियम को वैक्यूम से कंपेयर करते हैं, बस खत्म। रिलेटिव परमिटिविटी इतना ही ध्यान में रखो कि ना हर मीडियम को क्या कर रहे हो आप, हर किसी के मीडियम को वैक्यूम से कंपेयर कर रहे हो, ठीक है, बस। अब वैल्यूज़ हैं किसकी, कुछ के की, यानी कि के यानी कि डायइलेक्ट्रिक या फिर ई आर, यहाँ पर ई आर है, ठीक है। जैसे वैक्यूम, वैक्यूम की रिलेटिव परमिटिविटी क्या होती है, वन होती है। कैसे भाई, नीचे लिखा वैक्यूम, भाई नीचे तो वैक्यूम से ही कंपेयर कर रहा हूँ, ऊपर मीडियम क्या डाला है, ऊपर भी वैक्यूम ही तो डाला, बोला तो फॉर वैक्यूम, काट दिया कितना आया, बोलो वन आया, ठीक है। कंडक्टर या फिर मेटल्स के लिए ये इन्फिनिटी होती है, ठीक है। कंडक्टर्स या फिर मेटल के लिए ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, इन्फिनिटी होती है। बताऊंगा क्यों होती है, आगे बताऊंगा, ठीक है। वाटर के लिए इसकी वैल्यू कितनी होती है, वाटर के लिए होती है एटी वन, ठीक है। तो I hope कि आपको लेक्चर समझ में आया होगा, ठीक है। और अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिला हो तो भाई इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो ज़रूर कर देना। जब तक के लिए see you, bye bye and have a nice day.